आले के A, B और 9 का एवरेज है 30 तो बताओ A प्लस 5, B माइनस 4 और 3 का एवरेज क्या होगा तो वैल बड़ा प्यारा सवाल बन गया A प्लस B प्लस 9 कितने नंबर हैं ये? तीन नंबर हैं ये एवरेज कितना है 13 उदर मल्टिप्लाई क्या? 33 तो 39 होगा क्या नहीं हो गया? A प्लस B 39 माइनस 9 यहनि के बोले तो 30 इससे मुझे बता चल गया कि A प्लस B की वैल्यों कितनी होती है बच्छो 30 यहां पर ठीक है जब अब यहां सावाल में कह रहेंगे अगर ऐसा है कि A, B और 9 का एवरेज 13 है तो बताओ A प्लस B, B माइनस 4 और 3 का एवरेज क्या होगा? अब नहीं करूंगा A प्लस B प्लस B माइनस 4 प्लस 3 इनको देखेंगे हाँ जी A प्लस B की वैल्यों तो हो गई 30 5 प्लस 3, 8, 8 माइनस 4, 4 एक नट यार 5 प्लस 3, 8 प्लस 5, B माइनस 4 और प्लस 3 एक 30 है चले हैं खेर, हो सकता है है B माइनस 2 और और इजिनल कॉस्चन में तो उप इतना मस्वला नहीं होता तो यह उचाहेगा 34 प्लस 3 अड़ी हमारा अंसर आजएगा बच्चो वाट इस सम उफ सिक्स नंबर whose average is equal to 60 यह निए 6 नंबर का average निकाला 6 नंबर का sum निकालें जिसका average 16 है तो तो को शॉट्रक फार्मूला क्या होता है sum बराबर होता है number multiply by average के number है 6, average है 16 16, 6, 96 and this is your हमारे online के लास्वाइने कहा था आप जो कोई भी topic करेंगे जैसे कि अब average का एक एक सवाल जो भी किसी भी university के पास वे पर भी किसी jobs के पास वे पर जो है GRE, GMAT, IBA, SAT IR, YMने solve करना है अब देखें N, N plus 2, N plus 6 और N plus 8 का कह रहें average तो निकालेंगे तो देखो इन सब को करो plus क्या करो plus और plus करके divide कर दो किसे करेंगे divide कितने number हैं यह 4 number तो 4 से divide कर दो 4N plus 12 upon 4 यह हो जाएगा N plus 3 एक और बड़ा ही प्यारा सवाल कह रहें A और B का average 30 है B और C का average 40 है तो बताओ C माइनस A किसना होगा अब A plus B upon 230 है तो cross multiply कर लो A plus B हो जाएगा 60 B plus C का average 40 है तो B plus C बराबर हो जाएगा 80 के अब इस equation में से इसको minus कर दो तो उदे को B भी कर जाएगा C minus A 80 minus 60 यहनी के 20 के खोल हो जाएगा यह हमारा answer होगा average arithmetic mean of X and Y is 40 if Z equal to 10 then what is the average value of X, Y and Z दिखो अगर पहली बत्तो तो तो जनरल मेस बहुत हसा है इतना मुश्किल नहीं होता यह भी हम फिलाल average के topic की बात कर रहे हैं अब average किसकी बात हो रही है arithmetic mean X और Y की arithmetic mean का लब हैं दो नमबर की दो नमबर है divide by 2 equal to किसके कर दिया 40 के अब understood सी बात है 2 इदा divided होता जागे 40 से multiple होगा और 42 सा आखर होता कितना है तो जी 80 होता है अब X plus Y अब हम क्या करेंगे Z की value लिखेंगे ना कितनी है 10 लिख दो अब X plus Y तो हमारा 80 था और 80 में अगर अब हम 10 भी प्लस कर दो तो 80 प्लस 10 हो जाएगा जो क्यों होता है 90 और 30 से जब divide कर लेंगे तो answer आजाएगा 30 और यही मेरा answer हो जाएगा ऐसा एक और बड़ा प्यारा साल है what is average of N N plus 1 N plus 2 N plus 3 N plus 4 N plus 5 अच्छा जी कितने नंबर हैं 1,2,3,4,5,6 तो plus तो करेंगे अब सब को divide भी किससे करेंगे 6 से आखर 6 से क्यों divide करेंगे क्योंकि 6 नंबर है तो N तो 6 है सब में 6 है आजाएगा सीधा साथा और जब इनको काउंट करोगे प्लस 15 अब आउन 6 अब दो कुछ आओ तो कुछ थिरी बगएरा कॉमल लेके देख लेना option में का answer दी है अगर थिरी कॉमल होगे तो 2 N plus 5 हो जाएगा यहां थिरी आजाएगा जो कि of course 6 से खटेगा 2 N plus 5 upon 2 is your answer तो देखो कितनी कॉंटिटी हो गई एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तोड़ा सा गड़ बढ़ किया नोने सावल में वी के तो साथ दिन होने चाहें चलो आट है तो कोई फटनी बढ़ता अम इन आठो नमबर को प्लस करके हम किस से कर देंगे आठ से डिवाइड कर देंगे और यह 52.5 है, तो इसको 52.5 कर लोकाई ली तो बड़ा सांसे भाथ, अर्ट नमबर हो तो अबरीज निकलने है चाहर्ट से डिवाइड साथ दिवाइड हो अबरीज निकलने है यह साथ से डिवाइड है अब नीचे अल असल वड़ा technique कर लेगे average of 10 number is 7 सब्सक्राइब करें तो बड़ा साने एट से मल्टिप्लाइब कर दो सब्सक्राइब और यह इस कोश्चन का क्या हो जाएगा अच्छा साले मीन मार्क आफ टेन बॉयिग इन के लास इस सेविंटी परसंट वियरएघ जाइब और फिन उव distract बॉयन मार्क आफ तो यह स्ट्ट्ट साफ अर। बेस त्लेएग उस देर दस स्ट्ट एन फार्मुलािस किस्में क्या होता है n1 x1 plus n2 x2 divided by n1 plus n2 ठीक है अब सीधी साथे बाता पुट कर देंगे और अंसर आजएगा अब जिन बच्चों का basic mass का concept नहीं है तो यह दिखो जाहरे 10 boys हैं इनका average 70 15 गल्स है 60 तो यह quantity हो गई n1 और n2 ठीक है और x1 और x2 इनकी percentage हो गई कल कला क्यों होता है कि दस लड़के इनके बास 70 रुपए 15 लड़के लड़के हैं उनके बास 60 रुपए पर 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 संथ तो बहुत सिंबल से बात है फिर क्या है रहे एवरेज ओफ 5 consecutive even numbers starting with 4 is 5 consecutive even number तो even number होते क्या है even number यह होते है एक तरीका दो है कि इन सब को plus करके 5 से divided कर तो of course 8 आचाएगा लेकिन थोड़ी सी आपकल यूज कर लो यार कि 4 से start है पांच number है तो of course average क्या होगा है दर्म्यान में ही होगा क्योंकि सारे even number है न तो दर्म्यान वाला number क्या है जी 8 है तो average जो है इनका 8 ही आचाएगा भई